Hello दोस्तों, मैं हूं Harry's Kitchen से। आज मैं आपके लिए चिकन की एक और नई रेसिपी लेकर आई हूं, चिकन चिंगारी। तो चलो देखते हैं किस तरह से बनाया जाएगा। हमने हाफ के जी चिकन लिया है। हमने बोनलेस चिकन का यूज़ किया है इसमें, आप चाहो तो दूसरा चिकन भी ले सकते हो। अब हम इसमें डेढ़ चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच अब हम इसमें देगी लाल मिर्च का डालेंगे। नमक डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम इसमें एक नींबू निचोड़ेंगे, दो चम्मच। हम इसका पहले मैरिनेशन करेंगे। नींबू डालने से जो चिकन में स्मेल आती है वो ख़त्म हो जाती है। अब हम इसमें चार चम्मच दही के डालेंगे। हमें इसमें खट्टा दही का यूज़ नहीं करना है। और इन सबको अब हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और आधे घंटे के लिए हम इसे रेस्ट पे रख देंगे। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें हम दो चम्मच तेल के डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें चिकन के पीस जो हमने मैरिनेट करके रखे थे वो भी इसमें डाल देंगे और इसको दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम गैस पे ही हमें इसे दोनों तरफ से अच्छी तरीके से भून लेना है। ये देखिए हमारे चिकन के पीस अब फ्राई होके तैयार हो गए हैं। हमने इसे शैलो फ्राई किया है। अगर आप इस तरीके से चिकन खाना चाहते हैं तो ये आपको इस तरीके से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। उसके लिए हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें बारीक कटा हुआ दो प्याज डालेंगे। प्याज को हमने स्लाइस में कट कर लिया है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है। गैस का फ्लेम अभी हम थोड़ा हाई रखेंगे। ये देखिए प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब हम इसमें वन फोर्थ कप काजू डालेंगे, साबुत काजू। पंद्रह से सोलह हमारे काजू के पीस हैं और इन सबको अच्छी तरीके से अब हम भूनेंगे जब तक कि हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। ये देखिए प्याज हमारे पक गए हैं। जब ये ठंडे हो जाएंगे फिर हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। अब हम एक कढ़ाई और लेंगे, उसमें हम एक बड़ा चम्मच तेल का डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। चार हमने टमाटर को मिक्सी में पीस लिया है, इसकी प्यूरी बना ली है, वो भी इसमें डाल देंगे। आप चाहो तो टमाटर की प्यूरी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अब हम अच्छी तरीके से पहले भून लेंगे ताकि जो हमारे टमाटर का कलर है वो चेंज हो जाए। ये देखिए टमाटर का कलर चेंज हो गया है। इस टाइम पे अब हम इसमें प्याज और काजू का पेस्ट डालेंगे जो हमने ब्लेंडर में पीस लिया था और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
अब हमें इसे जब तक भूनना है जब तक कि हमारी ग्रेवी का कलर चेंज नहीं हो जाता। गैस का फ्लेम अब हम मीडियम रखेंगे और इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। एक बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, नमक डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको भूनेंगे। ये देखिए, हमारा मसाला भुन के तैयार है। अब हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है और अब इसमें हम एक कप दूध डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें अब हाई नहीं करना है, लो गैस पे ही अब हम इसको कुक करेंगे। इसको ढक के हमें पाँच मिनट तक पकाना है ताकि जो हमने दूध डाला है वो अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और हमारी थोड़ी सी ग्रेवी में ऑयल सेपरेट हो जाए। ये देखिए, इसमें बबल्स आने लग गए हैं। अब जो चिकन के पीस हमने शैलो फ्राई किए थे वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो चिकन है उसमें सारे मसालों का फ्लेवर और भी अच्छी तरीके से आ जाए। ये देखिए, हमारे मसाले चिकन में अच्छी तरीके से कोट हो गए हैं। अब हम इसमें डेढ़ कप पानी का डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको अब हम ढक के पाँच मिनट और पकाएंगे ताकि हमारी जो ग्रेवी है थोड़ी सी थिक हो जाए। ये देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं और ऑयल भी इसका सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें चार बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम के डालेंगे, दो बड़े चम्मच अब हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी को हमने पहले तवे पे रोस्ट कर लिया था। कसूरी मेथी डालने से चिकन का फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये आपको सेम रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट देगा। और इसको अच्छी तरीके से अब हम मिक्स करेंगे। अब एक बड़ा चम्मच अब हम इसमें चिकन मसाला डालेंगे और इसको तीन से चार मिनट के लिए और कुक करेंगे। जो हमने चिकन मसाला डाला है उसका भी फ्लेवर ग्रेवी में आ जाए। ये देखिए, हमारा चिकन अब बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। आप इसको तंदूरी रोटी के साथ या चपाती के साथ खाइए, ये आपको सेम रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट देगा। अगर आपको मेरी ये चिकन चिंगारी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर आऊँगी एक और नई वीडियो लेके। गुड बाय दोस्तों।